दोस्तों मेरे सामने एक पेशन बैठे हैं जिनके HbA1c 12.4 है ब्लड शुगर खाली पिट 307 है और रेंडम ब्लड शुगर 407 है जब भी ब्लड शुगर इतना हाई होता है HbA1c जब भी 10 से उपर होता है कोई दवा ले चाय मतले दवा खाते हुए अभी न दवा खाते हुए इसका होता है कि बॉड़ी में इस्टेन अगर HbA1c 10 के उपर आ रहा इसका बॉड़ी के न इस्टेन बहुत कम बन रहा ऐसे लोगो इस्टार्ट करना चाहिए तब रहे मरीज पुछता हूँ आप इस्टार्ट करना चाहते हैं या नहीं चाहते हैं चलो भाई जी आपका Hb 12.4 बहुत ज्यादा है ठीक है आप जान लो जब भी ब्लड शुगर हाई होता है तो हाई ब्लड शुगर जो हमारे पंक्रियाज में पेटके अंदर पंक्रियाज में बीटास होती है उसको डैमेज पहुचाती है उसे बतर ग्लुको टॉक्षिस्टिटी ग्लुकोज का टॉ पर जाए खाने पर 400 पर जाए ऐसे लोग को इंसुनित देखर के जल से जल सुगर नहीं चीए सो देट हाई ग्लुकोज इंसुनित ग्लैंड को नुचान ना पहुचा सके और उसको फुच्चर में से बना कैपेशिटी डाउन ना कर सके बट यह थेओरी है दुरभाग्यव लगता है पता भी चलता है और यह दो आपको डाइप्टी है कब से आत्र सुगर कभी नौमल आयक निया है इस्टार्टिक इंपर परस्भी कम होता है चलो कोई बाती आपको चुकि वेट ज्यादा में देखर वेट आपका 90 किलो है आपका फायदा है अगर आप 10 किलो वेट कम कर लोगे आपको डाइप्टी हंड्र 50 परसेंट गुलिग कंट्रोल आएगी तो मैं क्या करने वाला आपको वेट लॉस के दवा दुए जो कि वेट लॉस भी करें आपका सुगर कम करें प्लस आपी थम्हेंत करो एक्साइज करो डाइट आल्टर करो वेट करो और आपका सुगर कम आएगा और इंसुलिक बिना कंट्रोल आएगा ठीक है और आप डाइट किती रोट इखाते एक टाइम में आपको अगर वेट जादा है आपका तो वेट कम करके आप बिना इंसुलिक सुगर कर सकते हैं और एक्साइल करते हैं एक्साइल मतलब रेंडम होती ही कभी कर ली कभी नहीं करने लिए लिए अपको है इसको कम से पॉना अड़े कंटे देली बॉक करो स्किप करो ठाहा जोगिंग करो ठाहा स्विमिंग करो सब करो कुछ ठीक है